हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल में एक बार फिर से welcome है। और आज की वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे क्राइसेंथेमम के प्लांट्स के बारे में। आपको पता है जो हमारे गुलदाउदी के पौधे होते हैं, अगर उस पर आपको बढ़िया फूल चाहिए तो आपको जो केयर है और जो चीज़ें हैं वो आपको तीन महीने पहले शुरू करनी पड़ती हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको दिखाऊंगा एक अच्छा पौधा हमें कैसे तैयार करना चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों अगर आपने कटिंग्स लगाई नहीं है अभी लगा लीजिए, और पंद्रह बीस दिनों बाद आप उन कटिंग्स को जब जड़ें आ जाएंगी हम उनको ट्रांसप्लांट कर लेंगे। तो आप देख सकते हो सबसे पहले ट्रांसप्लांटिंग का प्रोसेस शुरू होता है। ये मेरे लास्ट ईयर के पौधे थे जिससे मैंने कटिंग्स बनाई थी और ये अभी बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो गए हैं। तो दोस्तों जब भी आप निकालते हैं पौधे तो याद रखें पहले थोड़ा सा पानी डालें, क्योंकि जड़ों के साथ अगर मिट्टी ज़्यादा अच्छे से आएगी तो पौधा शौक में कम जाता है। जैसे मान लीजिए अगर आपका पौधा बढ़ नहीं रहा है तो ये कारण हो सकता है कि आपने उसकी जड़ों में से मिट्टी ज़्यादा निकाल दी है, इसी वजह से। तो आपको अच्छे तरीके से मिट्टी साथ में होनी चाहिए अगर आप उसको अच्छे बढ़िया तरीके से विदाउट जो ट्रांसप्लांटेशन शौक लगाना चाहते हैं। तो मेरे पास दोस्तों नॉर्मल मिट्टी है। सबसे पहले आपने कोई भी इसमें खाद वगैरह ऐड नहीं करनी है। जो आपके गमले में पुरानी मिट्टी पड़ी है उसी गमले में आपने क्या करना है, आपका जो पौधा है लगा देना है। तो ऐसे दोस्तों जो आपका प्लांट है ये अच्छे तरीके से लग गया है और इसके अभी दोस्तों करीब आप कह सकते हैं पंद्रह दिनों बाद आपको ऐसा पौधा मिलेगा जब इसकी ग्रोथ थोड़ी सी शुरू हो जाएगी। शुरू होते ही दोस्तों आपको थोड़ा सा पीलापन दिखेगा पौधे में, क्योंकि जब प्लांट हम नया लगाते हैं इसमें पानी ऊपर नीचे हो जाता है, जो बड़ी बात नहीं है, ये बाद में रिकवर हो जाता है। क्राइसेंथेमम में अक्सर ये देखा जाता है, मेरे पौधों में हर एक साल होता है पर बाद में ये सही हो जाते हैं। अभी दोस्तों मैंने क्या किया, इसकी पिंचिंग करी है। पिंचिंग दोस्तों आपने तभी करनी है जब थोड़ा सा आपका पौधा बड़ा हो जाए, करीब तीन से चार इंची का। और हमारा जो पौधा है, जो नई नई ब्रांचेज़ हैं, जब वो आएंगी उसको अच्छे तरीके से सपोर्ट करने के लिए मजबूत हो जाए, नीचे से उसकी जो स्ट्रॉन्ग स्टेम हो जाए। इसी कारण क्या कर रहा हूँ कि ऊपर से मैंने पिंचिंग करी है और करीब दस दिनों बाद आप देखेंगे जो आपका प्लांट है ऐसा दिखना शुरू हो जाएगा। पिंचिंग करने के दस दिनों बाद जो नई नई शूट्स हैं इसके सराउंडिंग में से निकलनी शुरू हो जाएंगी। तो ये आपका दोस्तों जो प्लांट है अराउंड ट्वेंटी फाइव डेज़ तक का है जब हमने ट्रांसप्लांटिंग की थी उसके बाद, और अभी तक मैंने कोई भी इसमें फर्टिलाइज़र नहीं डाला है। आप एन पी के एटीन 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 का स्प्रे कर सकते हैं अगर आप करना चाहें। और ये दोस्तों जो आप देख सकते हो ये है हमारे पास चालीस दिन बाद का पौधा। तो अभी दोस्तों सबसे ज़रूरी आता है, जैसे ये मैंने आज क्लिप शूट की है चालीस दिन बाद जो मेरा ये वाला प्लांट है, इसमें आप देख सकते हो बहुत अच्छी जो ब्रांचिंग आ गई है। तो इसमें हम क्या करेंगे, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र डालेंगे, जिसमें मैंने क्या किया है, करीब दो से तीन परसेंट जो हमारे पास उपलों की राख होती है ये ली है। ये दोस्तों बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहती है, हमारे पौधे में कीड़ा नहीं लगने देती। और दूसरा मैंने वर्मी कंपोस्ट या लीफ कंपोस्ट को लिया है। ये दोस्तों जो पत्तों की खाद होती है इसमें नाइट्रोजन की वैल्यू बहुत अच्छी होती है हमारे पौधे की ग्रोथ के लिए। जब तक इस पर फूल नहीं आते हैं तो as a slow releasing fertiliser ये काम करेगी और हमें अभी कोई भी फर्टिलाइज़र और डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसीलिए आप इस फर्टिलाइज़र के साथ ही जा सकते हैं। अभी दोस्तों डालना कैसे है, तो मैंने खुरपे के साथ इसकी जो ऊपर वाली सतह होती है मिट्टी की टॉप सॉइल, जो टॉप सॉइल होती है उसको सॉफ्ट कर लिया और इसमें एक डेढ़ मुट्ठी आठ इंची के गमले के हिसाब से मैंने मिला दिया है। तो आपका जो दोस्तों जो प्लांट है इसको हमने खाद दे दी है, तो आपका प्लांट रेडी हो गया है। तो ये दोस्तों आपको मैंने सिर्फ प्रोसेस बताया है, पहले से लेकर अभी तक आपने जो फर्टिलाइज़र डालना है, कैसे आपने केयर करनी है। पर अभी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो आपके क्राइसेंथेमम के पौधे में भी आई होगी, वो है मिलीबग की समस्या। इसमें जो सफ़ेद रंग के कीड़े होते हैं वो लग जाते हैं, जिसको हम मिलीबग्स बोलते हैं। तो उससे आपको अपने पौधे को कैसे बचाना है वो हम आगे जाके देखेंगे। और अगर आपको दोस्तों अच्छी क्वालिटी के बीज चाहिए विंटर के सीड्स, तो आप गार्डन दोस्त की वेबसाइट से ले सकते हो। वहाँ पे आपको देसी और एफ वन क्वालिटी के मिल जाएंगे। जो भी आपको चाहिए तो आप वहाँ पे चेक करिएगा। और आपको जो भी जरबेरा प्लांट्स, जो हमारे पास जो प्लांट्स रहते हैं जिनके जो रियल रियलिटी में जो जेन्युइन सीड्स हैं वो आपको इस जगह पे एफ वन इम्पोर्टेड मिल जाएंगे। और दोस्तों हमारे पास जो अगला जो प्रॉब्लम रहता है वो है मिलीबग्स की समस्या, जो सफ़ेद रंग के कीड़े होते हैं। ये मेरे पौधों में भी दोस्तों हर एक साल आते हैं। ये एक्चुअली इनका सीज़न रहता है, जैसे आप मान लीजिए अक्टूबर से अक्टूबर में भी होते हैं और अगस्त से शुरू हो जाते हैं। तो इसमें दोस्तों नीम ऑयल का भी मैंने स्प्रे करके देखा है, पर नीम ऑयल का मुझे इतना ज़्यादा इसमें फ़ायदा नहीं मिला है। इसलिए मैं क्या करता हूँ, मेरे पास अभी एक सोल्यूशन है, वो है ओमाइट। ये एक दोस्तों केमिकल है, आप अगर स्प्रे करना चाहें कर सकते हो, नहीं तो आप कोई ऑर्गेनिक में नीम ऑयल यूज़ कर सकते हो, उसके साथ काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाता है। पर जैसे मेरे पास ज़्यादा पौधे हैं तो मैं नीम ऑयल इतना ज़्यादा स्प्रे नहीं कर सकता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने क्या किया, जो ओमाइट की दवा ली है, इसके साथ दोस्तों कोई भी माइट्स का अटैक रहता है, मच्छर वगैरह आता है आपके पौधे में, या फिर मिलीबग्स की समस्या आती है, कुछ भी होता है तो कैटरपिलर्स भी सभी ये जो हमारे प्लांट्स में से निकल जाते हैं। इसलिए मैं दोस्तों क्या कर रहा हूँ, इसको दो एम एल अपने प्लांट में डाला हूँ, करीब दो एम एल के आसपास मैंने डाला। ये थोड़ा सा पुराना हो गया है, पर फिर भी जो मेरा प्लांट है ये इससे सही हो गया। ये मैंने चार पाँच दिन पहले शूट करी थी वीडियो, और इसके बाद मिलीबग्स दोबारा से नहीं आए हैं। मिलीबग्स दोस्तों जब भी आते हैं नोट करिएगा, उसके साथ ही आपके चींटियां भी ज़रूर आएंगी, क्योंकि जो मिलीबग्स की ऊपर वाली लेयर होती है उसमें शुगरी मटेरियल होता है, शुगर होती है एक्चुअली, जिसके कारण चींटियां बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाती हैं। तो इसका दोस्तों स्प्रे आपको सिर्फ महीने में एक बार करना है, क्योंकि केमिकल है इसीलिए ज़्यादा आप नहीं डालेंगे तो पत्ते झुलस सकते हैं, तेज़ होती है इसकी जो दवा रहती है ओमाइट की। तो यही दोस्तों वीडियो थी, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। जो भी आपको अगर क्राइसेंथेमम के पौधे चाहिए, अगर आप फूल अच्छे लेना चाहते हो, दिसंबर में आप चाहते हो कि आपके पौधे पे 100-200 से ज़्यादा फूल आएँ, तो ये सभी स्टेप्स फॉलो करने ज़रूरी हैं। और इसके साथ साथ अगर आपको कोई और क्वेश्चन है रिगार्डिंग Chrysanthemum Plant या फिर कोई और पौधे के बारे में, आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो।
और आप पूछ रहे हो कि बीज आप कब लगाएंगे, मैं कुछ बीज लगा रहा हूँ और कुछ बीज मैंने लगा लिए हैं। अगर आपको बीज चाहिए गार्डन दोस्त से ले सकते हो। मैं भी वहाँ से मोस्टली जो एफ वन सीड्स लेता हूँ जिसका मुझे रिजल्ट अच्छा मिलता है। काफ़ी बार जो सीड्स हैं ग्रो करने में आपको पता होना चाहिए, जिसके लिए मैं वीडियोस बनाऊँगा, उसके साथ आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। So thank you for watching and please please do subscribe to my YouTube channel. Also click the bell icon to get regular updates from my channel and don't forget to comment your favourite colour from chrysanthemums जो आपको सबसे बढ़िया लगता है। Thank you for watching.